आज देश याद कर रहा है भारतीय राजनीति के उस चेहरे को जिनके सुझाए आर्थिक सुधारों ने भारत की अर्थव्यवस्था को एक नई दिशा प्रदान की। आज देश याद कर रहा है अरुण जेटली जी को, जिनके राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई 1974 की संपूर्ण क्रांति से, जब निरंकुश सत्ता के खिलाफ पूरा देश एकजुट हो रहा था। 1974 में युवा अरुण जेटली जी दिल्ली यूनिवर्सिटी के अध्यक्ष बने और 1975 में इंदिरा सरकार के आपातकाल का पुरजोर विरोध करते हुए 19 महीनों तक जेल की यातनाओं को सहन करते रहे। 1977 में वकालत की शिक्षा लेने के बाद 1989 में Arun Jaitley ji additional solicitor general बने और 1998 में अमेरिका जाने वाले डेलीगेशन का हिस्सा भी रहे। 1999 में अटल जी की सरकार में अरुण जेटली जी ने इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मंत्रालय के राज्य मंत्री का दायित्व संभाला और कुछ ही समय में कानून मंत्रालय की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी भी संभाली। 2009 में अरुण जेटली जी राज्यसभा में विपक्ष के नेता चुने गए और संसद में उनके तर्क विरोधियों की बोलती बंद कर देते थे। 2014 में देश में मोदी जी की सरकार बनी, जिसमें अरुण जेटली जी ने वित्त मंत्रालय के साथ रक्षा मंत्रालय के दायित्व को भी बखूबी निभाया और उनके कार्यकाल में भारत ने आर्थिक सुधारों का अभूतपूर्व दौर देखा, जिनमें शामिल हैं अब तक का सबसे बड़ा टैक्स रिफॉर्म जीएसटी कानून लागू हुआ। एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की सफाई से सरकारी बैंक घाटे से बाहर आए। स्टेट बैंक के 5 एसोसिएट बैंक सहित कई बैंकों के एकीकरण से सरकारी बैंकों की सेहत में सुधार हुआ। राजकोषीय घाटा ऐतिहासिक रूप से कम हुआ। कई सेक्टर एफडीआई के लिए खोले गए और 2014 में 24.3 अरब डॉलर एफडीआई 2019 तक 44.4 अरब डॉलर तक पहुंच गया। अरुण जेटली जी की कुशल नीतियां और अथक प्रयास देश को प्रगति के पथ पर आगे बढ़ा रहे थे, लेकिन 24 अगस्त 2019 का वो दिन जब भारत ने अपनी एक विलक्षण प्रतिभा को हमेशा हमेशा के लिए खो दिया, लेकिन देश के लिए उनके समर्पण, उनकी विद्वता और उनकी शालीनता को देश कभी नहीं भूल सकता। भारतीय राजनीति के महान नेता अरुण जेटली जी की पुण्यतिथि पर देश उन्हें शत शत नमन करता है।